हालो दोस्तों आग सुबा मेरा एक पुराना सब्क्राइबर राजिस ने मेल किया उनका पर्मिशन लेकि मैं आपको वो मेल बताना चाहूंगा उसमें उन्हें बोला कि सैर मैं ग्रेजुएट हूँ नौकरी नहीं मिला अभी कॉंस्ट्रक्शन ओवरकर का काम करता हूँ हर रो सर मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ जब से अपने चैनल सुरू किया था है तब से मैं आपका सब्क्राइब हूँ प्लीज एक बिसनेस आइडिया का वीडियो आपलोट कीजिए जो मैं आठ हजर में सुरू कर सकता हूँ प्लीज सर फस्ट अब राजस थैंक यू थैंक और वो प्लाइब में कुछ सुरू करना चाते बिसनेस तो उनके लिए भी ये वीडियो है लेकिन दोस्तों सुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस करना चाहूंगा कि अगर आप नया है मेरे चैनल पे तो प्लीज सब्क्राइब मैं चैनल मैं रेगूलर बेसिस पे फिन चैनल में हेल्प करेगा तो चलिए दोस्तों अब सुरू करते हैं राजस फास्टापल में मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप जो कंस्ट्रक्शन वार्कर का काम करते हैं वो मत छोड़िए ठीक है क्योंकि अभी नौकरी मिलना बहुत ही मुस्कील है और नया बिसनेस में ऐसा कोई बिसनेस आप चूस कीजिए जो आपका कॉंस्ट्रक्शन वार्क वार्किंग से मैच करें तो मैं आपको साजेस्ट करना चाहूंगा कि आप वेल्डिंग का बिसनेस कर सकते हैं और वेल्डिंग का मेसीन अगर आप आमजन से देखे तो आराउंड आठ हजार नहीं कि आप च्छोटा मोटा कोई कांटर करें आँ उनको बोलिए कि मैं आप काम उनके अंदर में करना चाहते हैं क्या होता जिस घर में भी आप काम करने जाते हैं वह पर ग्रील बगरा काम के लिए वेल्डिंग की ज़रोत परता है तो आगर खूट काम आप कर पाएं तो आज इससे आपका additional income हो सकता है और धीरे धीरे जब आपका expertise बढ़ जाएगा अब खुछ से welding का अलग से एक छोटा दुकान बनाके आपका business start कर सकते हैं welding business में यह सुविदा यह है कि इसमें ज्यादा knowledge की जोड़ नहीं है थोड़ा बहुत आप training ले ले तो जो ग्रिल का काम करते हैं जो रिपेर का काम करते हैं उनके पास जाएंगे तो आपको easily welding का training मिल जाएगा और उनका जो मेशीन है वो भी आप घर बटे बटे आमजन से खरी सकते हैं और उसको थ्रू से बिजनेस सुरू कर सकते हैं कोई भी trade license की जोरोद नहीं कोई भी दुकान की जोरोद नहीं आप तो अल्रेडी construction worker में काम कर रहे हैं इससे आपका इंकम हो सकता है दोस्तों बाकी जो सब देख रहा हैं उनके लिए भी यह सजेशन है कि अगर आपके अभी कोई बिजनेस प्लान नहीं है लाई में कुछ करना चाते हैं तो यह welding बिजनेस एक रिली अच्छा बिजनेस है कुछ भी ज़रोद नहीं है थोड़ा बहुत नॉलेच लगता है लोकल में ग्रील बगारा बड़ा जो मेसीनारी है उन सभी के लिए विल्डिंग बहुत ही बड़ा इंपोर्टन चीज होता है अगर कोई भी तूट चाहे कोई भी नया कुछ करने चाहे तो विल्डिंग की ज़रोद बहुत ही पड़ता है तो कि आप देख सकते वह मेसीन आपको आठाजर में मिल जाएगा और उनका रिव्यू भी बहुत अच्छा है तो राजस होप यह आईडिया जो मैंने आज आपको दिया यह आपको हिल्ड करेगा प्लैनिंग करने में अगर फिर भी आप कांटक्टर के बात करने के बाद अगर कोई भी आपको हिचके टायात हुआ तो आप मुझे कांटक्ट कर सकते हैं फिर से इमेल पर नहीं तो यहां कॉमेंट पर लिख सकते हैं और मेरे बाकी भीवार को भी अगर यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए दोस्तों के साथ सेयर कीजिए और अगर आप नया है मेरे चैनल पर तो प्लीज सब्क्राइब थैंक यू एन बाई बाई